गुड मॉर्निंग चिल्ड्रन बच्चों आफ्टर हाफ़ ईयरली एग्ज़ाम ये तुम लोग का फिर नया चैप्टर है, कदम का पेड़। जानते हो कदम का पेड़? देखो, ये पत्ता होता है और ऐसे फूल होते हैं। और इसमें एक बालक भगवान कृष्ण बनकर मोर पंख उसके माथे पे, मुख पे बांसुरी, है ना? या चिड़िया चिड़िया किसका घर होता है? ये पेड़ किसका घर है? चिड़िया का, पशु पक्षी का घर होता है चिड़िया, ये पेड़, ठीक है? तो इस कविता को सुभद्रा कुमारी चौहान ने लिखा है और एक बालक जो है वह भी भगवान कृष्ण के तरह पेड़ पर चढ़कर अपनी मम्मी के साथ खेलना चाहता है, ठीक है? तो मैं कविता को पढ़ूँगा और एक बार पढ़ूँगा, फिर दूसरा बार जो है पढ़कर तुम्हें उसका मीनिंग बता दूँगा, तुम उसको याद करना, ठीक है? अभी एनुअल एग्जाम के लिए, एग्जामिनेशन के लिए तैयारी करना है। यह यह कदम का पेड़ अगर माँ होता यमुना तीरे, मैं भी उस पर बैठ कन्हैया बनता धीरे धीरे। यह कदम का पेड़ अगर माँ होता यमुना तीरे, मैं भी उस पर बैठ कन्हैया बनता धीरे धीरे। ले देती यदि मुझे बांसुरी तुम दो पैसे वाली, किसी तरह नीचे हो जाती यह कदम की डाली। तुम्हें नहीं कुछ कहता पर मैं चुपके चुपके आता, उस नीची डाली से अम्मा ऊँचे पर चढ़ जाता। वहीं बैठ फिर बड़े मज़े से बांसुरी बजाता, अम्मा अम्मा कह बंसी के स्वर में तुम्हें बुलाता। सुन मेरी बंसी को माँ तुम इतनी खुश हो जाती, मुझे देखने काम छोड़ कर बाहर तक तुम आती। तुमको आता देख बांसुरी रख मैं चुप हो जाता, पत्तों में छिप कर धीरे से फिर बांसुरी बजाता। गुस्सा होकर मुझे डांटती कहती नीचे आजा, पर जब मैं न उतरता हंसकर कहती मुन्ना राजा। नीचे उतरो मेरे भैया तुम्हें मिठाई दूँगी, नए खिलौने माखन मिश्री दूध मलाई दूँगी। मैं हंसकर सबसे ऊपर की टहनी पर चढ़ जाता, एक बार कह माँ पत्तों में वहीं कहीं छिप जाता। बहुत बुलाने पर भी मैं माँ जब नए जब मैं न उतर कर आता, तब माँ माँ का हृदय तुम्हारा बहुत विकल हो जाता।
तुम आंचल पसार कर अम्मा वही पेड़ के नीचे, ईश्वर से कुछ विनती करती बैठी आँखें मीचे। तुम्हें ध्यान में लगा देख मैं धीरे धीरे आता और तुम्हारे फैले आंचल के नीचे छिप जाता। तुम घबरा कर आँखें खोलती, फिर भी खुश हो जाती। जब अपने मुन्ना राजा को गोदी में हो पाती। इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम धीरे धीरे। माँ कदम का पेड़ अगर यह होता यमुना तीरे। सुभद्रा कुमारी चौहान। ये कविता जो है बच्चों, कदम का पेड़ कविता का शीर्षक क्या है? कदम का पेड़। इस कविता को किसने लिखा है? कवित्री सुभद्रा कुमारी चौहान। देखो, ये बच्चा अपनी माँ के साथ खेल रहा है और ये बच्चा क्या बनना चाहता है? ऐसा बनना चाहता है, कदम के पेड़ पर चढ़कर माँ के साथ खेलना चाहता है। मैं फिर एक बार बोलता हूँ, यह कदम का पेड़ अगर माँ होता यमुना तीरे, मैं भी उस पर बैठ कन्हैया बनता धीरे धीरे। ले देती यदि मुझे बांसुरी तुम दो पैसे वाली, किसी तरह नीचे हो जाती यह कदम की डाली। क्या बोल रहा है बच्चा? माँ, यह कदम का पेड़ अगर होता यमुना तीरे। यमुना क्या है बच्चों? एक नदी है और तीर मतलब किनारा। क्या है? किनारा। नदी के तीरे मतलब ये नदी, यमुना नदी के किनारे। बच्चों, तुम्हें भारत के नदियों का नाम पता है? गंगा, यमुना, सरस्वती, ब्रह्मपुत्र, रवि, व्यास, सतलुज, है ना, कावेरी, कृष्णा, ताप्ती। है, कितना नदी है भारत में, नदियों की जाल है, इसलिए तो यहाँ खेती बाड़ी अच्छी होती है, है ना। तो भगवान श्री कृष्ण भी यमुना नदी के किनारे कदम के पेड़ पर बैठते थे और वहीं से बांसुरी बजाते थे और सारी गायें चराते थे और वहीं गोपियां उनके साथ खेलते थे, गोपी और गोपियां खेलते थे। ठीक है, तो कह रहा बच्चा कि यमुना के तीर के बगल में मैं यदि पेड़ लगा होगा तो मैं भी उस पर कन्हैया, कन्हैया मतलब भगवान कृष्ण के नाम को कन्हैया भी कहते हैं, मैं भी धीरे धीरे कन्हैया बन जाता और ले देती यदि मुझे बांसुरी तुम दो पैसे वाली। बांसुरी बजाए हो तुम लोग, भगवान कृष्ण को बहुत प्रिय था, तो बांसुरी यदि तुम ला देती तो मैं उस पर बैठ उस, उस पेड़ और वह पेड़ ये की डाली ये किसी तरह नीचे हो जाती है, यानी थोड़ा डाली को नीचे कर देता तो मैं चढ़कर उस पर बांसुरी बजाता। ठीक है, आगे क्या है? तुम्हें नहीं कुछ कहता पर मैं चुपके चुपके आता, उस नीची डाली से अम्मा ऊँचे पर चढ़ जाता। और तुमको कुछ चुप, तुमको बोले बिना, ये बच्चा क्या कर रहा है? ये बच्चा माँ से कह रहा है कि तुमको बोले बिना उस छोट नीचे डाली से मैं पेड़ पर चढ़ जाता, वहीं बैठ फिर बड़े मज़े से मैं बांसुरी बजाता। है ना? क्या बोल रहा है बच्चा? कि उस पेड़ पर बैठकर क्या करता, बड़े से वहीं बैठ फिर बड़े मज़े से मैं बांसुरी बजाता। है ना? तुमको नहीं बोलता लेकिन मैं पेड़ के ऊपर चल जाता और बांसुरी बजाता और बीच बीच में अम्मा अम्मा कह बंसी के स्वर में बुलाता। और बांसुरी से कैसी आवाज़ निकालता? अम्मा अम्मा। अम्मा भी बोलते हैं माँ को, है ना? चलो आगे पढ़ते हैं। सुन मेरी बंसी को माँ तुम इतनी खुश हो जाती, मुझे देखने काम छोड़कर बाहर तक तुम आती। तुमको आता देख बांसुरी रख मैं चुप हो जाता, पत्तों में छिप कर धीरे से फिर बांसुरी बजाता। जब मेरी बांसुरी की आवाज़ सुनेगी तो तुम जो है खुश हो जाएगी और मुझे देखने के लिए तुम घर से बाहर निकल कर आएगी देखने के लिए। तुमको जब मैं देख लूँगा आता तो मैं बांसुरी की आवाज़ को बंद करके और पत्तों के बीच में छिप जाता। गुस्सा होकर मुझे डांटती, कहती नीचे आ जा, पर जब मैं न उतरता हंसकर कहती मुन्ना राजा। पहले माँ डांटती उतरेगा कि नहीं पेड़ से, और जब मैं नहीं उतरता तो तुम हंसकर कहती, प्यार दुलार से कहती मुन्ना राजा मेरा बेटा नीचे आ जाओ, नीचे उतरो मेरे भैया तुम्हें मिठाई दूँगी। और मुझे लालच भी देती कि नीचे आ जाएगा ना तो तुमको मिठाई देंगे, मोमो देंगे, थुप्पा देंगे, चाउमीन देंगे, बर्गर देंगे, पिज़्ज़ा देंगे, नए खिलौने माखन मिश्री दूध मलाई दूँगी। पहले ये सब खिलौना था, नहीं खिला यही खिलौना खाना था, माखन मिश्री दूध मलाई। लेकिन आजकल क्या खाता है बच्चा लोग? थुप्पा, मैगी, बर्गर, पुचका। ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। मैं हंसकर सबसे ऊपर की टहनी पर चढ़ जाता। और भी ये क्या करता बच्चा, अगर आकर और ऊपर चढ़ जाता। एक बार कह माँ पत्तों में वहीं कहीं छिप जाता, फिर जोर से चिल्लाता मम्मी माँ, और छुप जाता। बहुत बुलाने पर भी माँ मैं जब न उतर कर आता, तब मामा का हृदय तुम्हारा बहुत व्याकुल हो जाता। जब मैं नहीं उतरता तो तुम्हारा मन जो घबरा जाता और तुम परेशान हो जाती तो तुम क्या करती? तुम आंचल पसार कर अम्मा वही पेड़ के नीचे, ईश्वर से कुछ विनती करती बैठी आँखें मीचे। तो तुम क्या करती? ईश्वर से, भगवान से, अल्लाह से सुमिरन करने लगती, पूजा करने लगती, बात करती, हे भगवान, ये मेरे बच्चा को बुद्धि दो कि वह नीचे आ जाए। तुम्हें ध्यान में लगा देख मैं धीरे धीरे आता और तुम्हारे फैले आंचल के नीचे छिप जाता। जब तुमको देखते कि आंख बंद करके बैठी है तो धीरे से उतर कर पेड़ पे आके और तुम्हारे गोद में आके आंचल के नीचे, साड़ी के कपड़े के लास्ट को आंचल बोलते हैं, उसके नीचे छिप जाता। तुम घबरा कर आंखें खोलती, फिर बहुत खुश हो जाती, जब अपने मुन्ना राजा को गोदी में पाती। तुम जब घबरा कर देखती अरे क्या हुआ, तो देखती है कि गोद में कौन आ गया, तुम्हारा मुन्ना राजा, मुन्नी राजी रानी। इसी तरह तुम, इसी तरह कुछ खेला करते हम तुम धीरे धीरे, माँ कदम का पेड़ अगर यह हमने होता यमुना तीरे। तो बच्चों, ये माँ और बेटे के बीच की एक बहुत सुंदर कविता और भगवान कृष्ण के रूप में बच्चे को दिखाया गया इस कविता में। और सुभद्रा कुमारी चौहान ने अपने बच्चे को, है ना, तो भगवान कृष्ण के माँ का नाम क्या था? यशोदा, जिसने पालन पोषण किया था, जो जन्म दी थी उसका नाम था देवकी। ठीक है बच्चों, तो इस कविता को तुम्हें याद करना है और क्या करना है, लिखना है। Thank you, have a nice day.